नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका आश्रम यूट्यूब चैनल पर। आज हम बात करेंगे आपकी life line या आपकी आयु रेखा के विषय में कि किस प्रकार से हम अपनी जीवन रेखा पर आयु की गणना कर सकते हैं। अक्सर हम देखते हैं कि जीवन रेखा पर इस प्रकार की टूट वाली स्थिति उत्पन्न होती है तो लोगों के मन में काफ़ी जो है घबराहट हो जाती है कि हमारी आयु रेखा इतनी है, रेखाएं यहाँ बीच में टूटी हुई है या फिर इतनी छोटी है, क्या होगी, कितनी होगी हमारी लाइफ। घबराने की आवश्यकता नहीं है। आज के अंक में आपको सारी चीज़ें समझ जाएगी कि हम आयु का कैलकुलेशन किस प्रकार से कर सकते हैं। सबसे पहले देख लें कि हमारी जीवन रेखा की शुरुआत होती है इस स्थान से और ये जो है पूर्णता को प्राप्त करती है आपकी मणिबंध की रेखाओं पर जाके। हमारी हथेली में इस जगह पर जो मणिबंध की रेखाएं होती है कलाई पर इस प्रकार से, इस पर जाना है, ये पूर्णता को प्राप्त करती है। यदि मणिबंध की रेखा तक चली जाती है कोई रेखा, यदि इस प्रकार से निकल कर यहाँ से निकले और ये इस प्रकार से मणिबंध पर चली जाए तो ये रेखा कहलाती है पूर्णता को प्राप्त किया, अर्थात ये शत प्रतिशत जीवन को प्राप्त करेंगे। अब शत प्रतिशत कहने का अर्थ क्या होता है, एक चीज़ और समझ ले। शत प्रतिशत समय काल जाति धर्म के अनुसार भी कुछ तय होती है। कहने का अर्थ है कि आप जिस स्थान पे रहते हैं उस स्थान पे व्यक्ति की औसत आयु कितनी है। ठंडे प्रदेशों में अक्सर व्यक्ति की औसत आयु 100 वर्ष से अधिक मानी अधिक होती है, 100 वर्ष से प्लस होती है। लेकिन गर्म प्रदेशों में व्यक्ति की जो आयु होती है वो 80 प्लस मैक्सिमम जो है 90 तक मानी जाती है, जिसे शत प्रतिशत हम मान के चल सकते हैं। तो हम लोग जो रहते हैं ये गर्म प्रदेश में रहते हैं, तो यहाँ पर जो आयु व्यक्ति की मानी जाती है कि जिस व्यक्ति ने 90 ईयर को प्राप्त कर लिया या 90 प्लस में आ गए, उन्होंने अपने जीवन के पूर्ण आयु को प्राप्त किया। ये कैलकुलेशन चलता है। अब कैलकुलेशन किस प्रकार से करना है, इन चीज़ों को थोड़ा समझ लेते हैं। तो देख लीजिए, आपकी यहाँ से गुरु पर्वत के, ये हमारी गुरु पर्वत है, ये हमारी मंगल पर्वत है, और यहाँ से शुरू होती है इस प्रकार से ये रेखा और ये इस प्रकार से जाती है आपकी मणिबंध पे। तो आप ये मान सकते हैं कि आपकी आयु 90 वर्ष के अप्रोक्सीमेट प्लस माइनस दो चार दो तीन साल आगे पीछे हो सकती है। ये आपकी आयु को प्राप्त करेंगे। ये किस पर निर्भर करेगा? आपकी आयु रेखा की बनावट। ये भी महत्वपूर्ण है कि आपकी बनावट यदि साफ सुथरी क्लियर है तो आपके जीवन भी बिल्कुल साफ सुथरी और निर्बाध रूप से स्वस्थ रूप से आप जीवन का निर्वाह करते हुए आगे बढ़ेंगे, ये भी तय है। अब कभी-कभी क्या होता है कि आयु रेखा छोटी, जैसे कि इस हथेली में देखिए आयु रेखा इतनी ही है, इसका अर्थ क्या है, हम गणना किस प्रकार से करें। तो गणना करने के लिए सबसे पहले जान ले, आपको एक धागा लेना है और इस स्थान से इस स्थान मणिबंध तक में इस प्रकार से बिछाकर वो यहाँ पर धागे को ले ले या जिस भी तरह से आप मेजरमेंट करें और इसको आधे मतलब बराबर भागों में बांटे, जैसे हमने इसको आधा मान लिया तो ये आधा करीब करीब यहाँ आ रहा है। जब ये यहाँ तक आधा आ रहा है तो एक तरह से मान सकते हैं कि ये आयु यदि हम 100 वर्ष ही मान लें टोटल, तो ये आयु आपकी लगभग 50 वर्ष की आयु यहाँ पर आ रही है। अब इसे हम पुनः यहाँ से आधा कर देते, ये 25 वर्ष और ये हो गई 75 वर्ष, ये हो गई आपकी 75 वर्ष, ये हो गई आपकी 25 वर्ष। अब देखिए ये कैलकुलेशन कितना आसान हो गया। अब जीवन में कोई भी घटना दुर्घटना घटती है, रेखा में टूट होती है या आपको लाभ होता है, कोई रेखा आपको लाभ देगी ना किस उम्र में देगी, यहीं से कैलकुलेशन होना तय होता है। तो उम्र की गणना किस प्रकार से करना, ये हो गई आपकी 25 वर्ष। अब यहाँ पर आप इसे यदि 5-5 वर्ष में बांट लें इस प्रकार से, तो आप निकाल सकते हैं कि 5, 10, 15, 20, 25 किस प्रकार से बांटा जा सकता है। ये तो हो गई गणना करने की स्थिति आयु रेखा पर। अब हम बात करें कि रेखाओं में यदि टूट है, किसी व्यक्ति की जीवन रेखा यदि केवल इतना है तो इसका अर्थ क्या है कि वो व्यक्ति यहाँ तक मान लिया तो लगभग 75 ये आ रहा है। क्या 75 वर्ष के बाद व्यक्ति मृत्यु को प्राप्त हो जाएगा या उसका जीवन समाप्त हो जाएगा? ये केवल हम और केवल आयु रेखा को देखकर ये भविष्यवाणी नहीं कर सकते कि यह व्यक्ति 70 या 75 वर्ष ही जीवित रहेगा, इसके बाद ये जीवित नहीं रहेगा, हम ये गणना नहीं कर सकते। आपकी आयु रेखा यदि इस स्थान पर रुक रही है तो आपको अपने पुरुष है तो दाहिने हथेली और महिला है तो बाईं हथेली, ये महत्वपूर्ण है। लेकिन किसी भी निर्णय पर पहुंचने से पहले पुरुष या महिला जो भी हो, दोनों हथेली की रेखाओं की कैलकुलेशन होनी चाहिए। आपकी यदि दाहिने हथेली में रेखाएं छोटी पड़ रही है, घबराने की आवश्यकता नहीं है। बाएं हथेली में यदि ये रेखा लंबी है तो आप लंबी आयु को प्राप्त करेंगे ही करेंगे, यह तय है। पहली बात। दोनों हथेली में यदि ये रेखा टूटी हुई है तो आपको एक थोड़ा सा यहाँ भय और संशय की स्थिति उत्पन्न होती। किस प्रकार की? एक अर्थ निकलता है कि जीवन शक्ति आपकी 70 वर्ष तक तो सही चल रही है, उसके बाद आपके जीवन शक्ति कमजोर हो जाएगी, स्वास्थ्य कमजोर हो जाएगा, आपकी स्थितियां सही से वर्क नहीं करेगी, ऐसी स्थिति भी जो है मानी जाती है। इसके बाद यदि उसके बाद कोई रेखा इस प्रकार से टूट के बढ़ती है तो इसका अर्थ होता है कि हो सकता है 70 से 75 वर्ष की आयु तक में आपका स्वास्थ्य खराब रहे, शरीर कमजोर हो जाए। यदि आप स्वास्थ्य रूपी धन 2-4 साल के बाद पूरा कर लेते हैं तो आप पुनः आयु को प्राप्त करते हैं, यदि इस प्रकार की स्थिति बनती है। इस हथेली में देखें क्या स्थिति बन रही है, यह ये रेखा यहाँ पर आके रुक रही है, बिल्कुल रुक रही है। और दूसरी रेखा रेखा देखें, मैं कलर को थोड़ा चेंज कर लेता हूँ। दूसरी रेखा देखें यहाँ इस प्रकार से गई है और ये भाग्य रेखा के रूप में शनि पे चली गई। ये देखिए, यह स्थिति क्या दिखला रही है, कहीं ना कहीं इसमें थोड़ा सा गैप है। तो इस व्यक्ति का जो जीवन है, ये कैलकुलेशन के आसपास मान के चलते हैं हम बहत्तर से पचहत्तर वर्ष की आयु के आसपास में, उसके बाद इन्हें जो है किसी तरह की शारीरिक समस्या हो सकती है, स्वास्थ्य में समस्या हो सकती है, कुछ कठिनाइयां हो सकती है जीवन में, और उसके बाद ये पुनः जो है इस रेखा की सपोर्ट से ये जीवन को आगे बढ़ाएंगे, इस रेखा की सपोर्ट से, ये देख लीजिए, इस रेखा की सपोर्ट। इस प्रकार की स्थिति यदि बनती है तो ये रेखा अपने जीवन को ये प्राप्त करेंगे, लेकिन इस उम्र में थोड़ी सी इनको समस्या इस उम्र के बाद आएगी, उसके बाद ये अपने लाइफ को पुनः प्रारंभ करेंगे। तो ये है कैलकुलेशन। अब आइए इसमें अन्य चीजें हम क्या-क्या देखते हैं। जैसे मान लिया जाए ये आपकी life line है ये, और आपकी यदि एक रेखा यहां से निकलती है जिसे हम मंगल रेखा कहते हैं, ये चलती हुई इस प्रकार से चलती है, तो इसका भी एक अर्थ होता है कि life line तो यहाँ खत्म हो रही है, घबराने की आवश्यकता नहीं है, आपकी मंगल रेखा आपको सपोर्ट कर रही है, आपके जीवन को आगे बढ़ाएगी, ये अर्थ निकल के आता है। यदि ये रेखा इस प्रकार से, कोई रेखा पैरेलल नुमा यहां से इस प्रकार से चलती है, तो इसका भी ये अर्थ होता है कि आपकी life line यहां पर खत्म तो हो रही है, घबराने की आवश्यकता नहीं है, दूसरी रेखा उसे सपोर्ट करने के लिए रेडी है, आपके जीवन को पुनः वह आगे तक ले जाएगी। यह गणना कहीं पर हो सकती हो सकता है किसी व्यक्ति की life line इतनी छोटी दिखती हो, लेकिन यहाँ से एक निकलने वाली मंगल रेखा यदि इस प्रकार से चलती हुई आगे बढ़ जाए तो आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। हाँ, इस उम्र में सतर्क रहने की आवश्यकता अवश्य है। तो कैलकुलेशन करते समय विशेष ध्यान देनी चाहिए कि आयु का कैलकुलेशन किस प्रकार करें। इस हथेली में जैसा कि हम देख रहे हैं कि आयु यहाँ सत्तर वर्ष में ब्लॉक हो रहा है, लेकिन एक आयु इस प्रकार से चल रहा है। ये तो हो गई एक कैलकुलेशन। अब आइए इसमें दूसरी स्थिति को हम समझ लेते हैं। जब भी आप किसी का भी हथेली देखते हैं तो कुछ चीज़ें महत्वपूर्ण हैं। हमारी जो life line होती है ये इस प्रकार से चलती है, इस प्रकार से। ये हमारे शुक्र क्षेत्र को, ये हमारा शुक्र का क्षेत्र है और ये मंगल क्षेत्र को घेरती है, और ये इसकी बनावट कर्वनुमा होती है, लेकिन कभी-कभी इसकी बनावट क्या होती है, काफ़ी छोटी होती है। जैसे यहाँ से शुरू हुआ और यहाँ इस प्रकार से चला गया। तो किसी हथेली में हमने देखा है काफ़ी बड़ी होती है, काफ़ी बड़ी, ये होता है, ये हो गया सामान्य। लेकिन किसी हथेली में इस प्रकार की भी स्थिति होती है कि एक लंबी सी एरिया घेरती है, ये देख लीजिए। यदि किसी जातक के हथेली में लंबा एरिया घेरता हुआ life line हो तो ऐसे जातक की जो आयु होती है, समाज के एवरेज आयु यदि आपके यहाँ 90 ईयर है, आप जिस भी समाज में रहते हैं उस समाज में आयु यदि एवरेज 80 साल है तो ऐसे व्यक्ति की आयु 100 से अधिक हो जाएगी। यदि 90 साल आपके समाज में जो आयु है, लोगों की मैक्सिमम आयु जो पूर्ति है, तो ऐसे स्थिति में ऐसे व्यक्ति की जिनकी ये रेखा दूर तक घेरती है क्षेत्र, ऐसे जातक 110 वर्ष तक जीवित रह सकते हैं, 120 वर्ष तक जीवित रह सकते हैं।
कहने का अर्थ है कि life line जितनी अधिक लंबी होगी, यह स्थिति क्या होती है कि life line इसमें छोटी हो जाती है, लेकिन जब स्थिति इस प्रकार से होती है तो इसमें क्या होता है कि life line काफ़ी बड़ा हो जाता है। जब आपका life line काफ़ी लंबा हो जाता है तो आपकी उम्र भी 100 वर्ष से अधिक होने की यहाँ पूर्ण संभावना होती है। ऐसे जातक जो आपने देखा होगा समाज में कई लोग आपको मिल जाएंगे जो 110, 100 से अधिक वर्ष के, तो उनकी हथेली में इस प्रकार की रेखा आपको देखने को अवश्य मिलेगी। अब आइए जीवन रेखा के बाद जो हम गणना करते हैं, लाइफ की गणना आपकी मस्तिष्क रेखा पर भी होती है, आपकी हृदय रेखा पर भी होती है। अंतिम निर्णय ऐसा नहीं कि किसी की life line इतना है आपने उसे बता दिया कि तुम 50 वर्ष ही जीवित रहोगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। life line टूटी हुई है, घबराने की आवश्यकता नहीं है। दोनों हथेली में टूटी है लेकिन आपकी मस्तिष्क रेखा लंबी है, हृदय रेखा लंबी है, तो आप अपने जीवन को पूर्णतः पूर्णतः करने का अर्थ होता है 70-75 वर्ष तक की आयु आप प्राप्त कर सकते हैं। आज के अंक में इतना ही, मिलते हैं अगले अंक में, पुनः बात करेंगे हम। धन्यवाद।